तीन किसान जो कानून बने हैं उसके विरोध में और एमएसपी के की मांग में नौ महीने से किसान बॉर्डर पर बैठे हैं। किसानों की बात सुनने वाला कोई नहीं है। वैसे में अब किसान अपने संगठन को, चूँकि आपको याद होगा कि किसानों के इस आंदोलन को कभी पंजाब का तो कभी क्षेत्रवार बताया जा रहा था, किसानों को तरह तरह के उपमा से संबोधित किया जा रहा था। ऐसे में किसानों का भी एक लक्ष्य है कि उनके इस बात को पूरे भारत में एक एक किसान जाने और इसी के तहत दिल्ली से शुरू हुआ यह किसान आंदोलन, इसका जो धमक है वो बिहार में भी पहुंच चुका है। बिहार में किसान आंदोलन को लेकर, किसानों को जागरूक करने के लेकर एक बैठक होने वाली है कल। ये बैठक होगी और उसके साथ ही एक पदयात्रा दो तारीख से शुरू होने वाला है, दो अक्टूबर से, गांधी जी की जयंती से। और ये दो अक्टूबर से जो पदयात्रा शुरू होगा ये 21 दिनों का होगा और ये बनारस तक जाएगा। इसको लेकर संयुक्त किसान मोर्चा का एक सदस्य संगठन है नवनिर्माण किसान संगठन, उसके कुछ पदाधिकारी यहाँ आए हैं और हमारे साथ हैं अभी bhartiya kisan union मुरादाबाद के युवा विंग के अध्यक्ष अंकित यादव। हम उन्हीं से बात करते हैं कि क्या स्थिति है, क्या सोच है, क्या उद्देश्य है और आंदोलन की रूपरेखा क्या होगी। तो अंकित जी, बहुत बहुत स्वागत है बिहार की धरती पे।
बहुत बहुत धन्यवाद।
और जानना ये चाहूँगा कि ये जो पदयात्रा है इसका उद्देश्य क्या है।
देखिए, पदयात्रा का उद्देश्य यही है कि पिछले नौ महीने से जो आंदोलन चल रहा है, जिस तरीके से सत्य का एक आग्रह लेकर किसान बॉर्डर्स पे बैठे हैं और उनकी मांग सिर्फ इतनी सी है कि जो कृषि कानून हैं, जो किसान की बर्बादी के कानून हैं, उनको वापस लिया जाए। लेकिन निरंकुश और तानाशाही रवैया अपना चुकी सरकार बिल्कुल सुनने को तैयार नहीं है। तो मोतिहारी महात्मा गांधी जी की कर्म भूमि है और चूँकि गांधीवादी तरीके से ही आंदोलन आगे बढ़ रहा है, भले ही सरकार उस पर कुछ भी लांछन लगाने की कोशिश कर रही है, तो बिहार से एक पदयात्रा 2 अक्टूबर को निकाली जाएगी, जो ये संदेश देती हुई जाएगी कि ये सत्याग्रह इस निष्कर्ष पे पहुंचेगा कि ये कानून कानून वापस हों। उसी की तैयारी में हम लोगों ने कल मोतिहारी में एल एन डी कॉलेज के पास में एक सभागार है छात्रावास का, वहाँ पे एक सभा बुलाई है स्थानीय कार्यकर्ताओं की और जो सामाजिक लोग हैं, जो आंदोलन से जुड़े हुए लोग हैं उनकी। उसकी तैयारी में हम लोग यहाँ पर आए हुए हैं। नवनिर्माण किसान संगठन के राष्ट्रीय संयोजक अक्षय कुमार, उन्होंने 26 जनवरी के लिए उड़ीसा से एक यात्रा निकाली थी जो दिल्ली तक गई थी। वो बस से गई थी यात्रा बाय रोड, लेकिन ये यात्रा पदयात्रा है। ये 20 दिन की यात्रा चलेगी, लगभग 180 किलोमीटर की दूरी तय करेगी और इस यात्रा से बिहार और उसके आसपास ये मैसेज जाएगा कि आंदोलन सिर्फ पंजाब, राजस्थान, हरियाणा और पश्चिम उत्तर प्रदेश का नहीं है, ये पूरे देश का आंदोलन है और जन आंदोलन बन चुका है। तो इसी सिलसिले में हम लोग यहाँ पर आए हैं।
और यहाँ से ये आवाज़ बुलंद करी जाएगी। बिहार के लोगों का बहुत सहयोग मिल रहा है, बहुत अच्छी तरह से इस आंदोलन में लोग जुड़ रहे हैं।
तो चंपारण के किसानों को इसकी जानकारी दी गई है, दी जा चुकी है या देनी है, क्या है, क्या स्थिति है?
देखिए, दरअसल ये एक तैयारी मीटिंग है, तो इसमें कुछ वही लोग बैठेंगे जो किसान नेता हैं, कुछ छोटे-छोटे संगठनों के पदाधिकारी हैं। दो अक्टूबर के लिए किसानों को सूचित कर दिया गया है। बहुत सारे इलाकों इलाके बाढ़ग्रस्त भी हैं, तो किसानों से लगातार हम लोग संपर्क कर भी रहे हैं। तो उनका कहना है कि दो अक्टूबर तक तो मामला थोड़ा ठंडा हो जाएगा, बाढ़ थोड़ी सी थम जाएगी, तो वो लोग सब शामिल होंगे और एक विशाल जनसमूह यहाँ से पैदल मार्च करते हुए जाएगा, जो निश्चित रूप से सरकार को सबक सिखाने का काम करेगा।
अच्छा, ये जो पदयात्रा होगा उसमें आपके किसान आंदोलन से जुड़े हुए कौन-कौन से बड़े नेता शामिल होंगे?
देखिए, एक तो इस किसान आंदोलन के सबसे बड़े नेता राकेश टिकैत जी इस आंदोलन में शामिल रहेंगे। जब यात्रा की शुरुआत होगी तो वो यहाँ पर रहेंगे और बाकी इस पूरे यात्रा के आयोजक नवनिर्माण किसान संगठन के ही राष्ट्रीय संयोजक अक्षय कुमार उड़ीसा से वही हैं और हिमांशु तिवारी भाई जो उत्तर प्रदेश के संयोजक हैं नवनिर्माण किसान संगठन के, वो इस इसमें अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं, मुख्य भूमिका।
अच्छा, एक बात मैं जानना चाहता हूँ कि दिल्ली से ये चल रहा था, यूपी, हरियाणा, पंजाब सब इसमें जुड़े हुए थे, तो बिहार और वो भी पूर्वी चंपारण, यहाँ आने की बात कहाँ से उठी और कैसे उठी?
देखिए, बात सीधी सी है कि बहुत सारे लांछन लगाने की कोशिश किसान आंदोलन पे हो रही थी। बहुत समय से सरकार ने बहुत सारे आरोप भी लगाए जो सबके सब झूठे साबित हुए, कुछ कदम चल के ही दम तोड़ गए। लेकिन उसके बाद भी मीडिया, जो फेक मीडिया आजकल है, जो पेड मीडिया है, वो अभी भी ऐसा भ्रम बनाए रखने की कोशिश कर रहा है कि आंदोलन में कुछ अराजक तत्व हैं। लेकिन यही दिखाना है कि ये पूरा आंदोलन बिल्कुल शांतिपूर्ण है, गांधीवादी तरीके से ये आंदोलन चल रहा है, अहिंसात्मक आंदोलन है। तो इससे एक तो ये बात थी कि मोतिहारी से गांधी जी की कर्मभूमि से जाएगा तो ये मैसेज जाएगा लोगों में, और दूसरा बिहार एक ऐसा स्टेट है जिस जहाँ से एपीएमसी यार्ड लगभग ख़त्म हो चुके हैं, तो दूसरे राज्यों में ये भी मैसेज जाएगा कि भाई एपीएमसी यार्ड के ख़त्म होने से बिहार की स्थिति ये हुई कि बिहार का किसान पलायन कर गया। तो अगर नए कानून दूसरे राज्यों में भी इस तरह की स्थिति पैदा करेंगे तो स्थिति भयानक हो जाएगी। तो इसलिए पूरे देश भर के किसान इस यात्रा में शामिल होंगे और यहाँ के किसानों से संवाद करेंगे तो उनके भी समझ एक बनेगी और फिर वो लोग भी और मजबूती से खड़े होंगे। ये इसका उद्देश्य है।
ये किसान आंदोलन जो है ये चल रहा है, बातें भी हो रही हैं, तरह तरह की बातें आ रही हैं, किसानों पर लांछन लगाए जा रहे हैं जैसा आपने कहा। और जो बिहार में है एमएसपी और जो मंडी होती है, किसान यहाँ से तो मंडियों को समाप्त कर दिया गया बहुत पहले, जिसके चलते यहाँ के किसानों की स्थिति और कृषि पर बहुत बुरा असर पड़ा। ठीक है, तो वैसे में जब आपकी मांग एमएसपी की है, उसमें आप क्या समझते हैं कि बिहार के लोगों का, बिहार के किसानों का कितना साथ आपको मिलेगा?
देखिए, पूरा पूरा साथ मिलेगा क्योंकि बिहार का किसान भी उसी हालत में है जिस तरह से पश्चिमी उत्तर प्रदेश से पीछे का किसान है। हरियाणा और पंजाब में अभी एमएसपी सबसे ज़्यादा प्रतिशत में मिलता है, तो बिहार के लोगों को एमएसपी के बारे में पता भी नहीं है कि एमएसपी क्या होता है। तो एमएसपी अगर बिहार के किसानों को मिलेगा, उनको पता चलेगा कि उन्नीस सौ अड़सठ का तय हुआ हुआ गेहूँ या धान वो बारह सौ ग्यारह सौ रुपये में जा रहा है, तो निश्चित रूप से उस लड़ाई में आएंगे। प्रत्यक्ष इसमें लाभ है, अगर एमएसपी की गारंटी मिलती है तो बड़ी मात्रा में, बहुत बड़े स्तर पर किसानों को लाभ होगा, उनकी स्थिति में सुधार आएगा।
और इससे गरीबी और बेरोजगारी पे भी बहुत बड़ा अंकुश लगेगा। बाकी रंजीत भाई हमारे बहुत मेहनत कर रहे हैं इस यात्रा के लिए और लगे हुए हैं।
नहीं, मुझे जो जानकारी मिली कि रंजीत जी और संजय सत्यार्थी ये लोग भी आप लोग से संपर्क किए थे कि आप लोग यहाँ आइए, मतलब आप लोग को आमंत्रण दिया था। ऐसी आ, किसान आंदोलन को लेकर पटना में भी कुछ गतिविधियाँ हो रही थी, उसके विषय में कुछ है जानकारी?
हाँ, पटना में भी छोटे छोटे प्रदर्शन हुए थे, किसान यूनियन के लोगों ने भी प्रदर्शन किए थे और राकेश टिकैत के आने के लिए भी एक रैली की तैयारी हुई थी, लेकिन वो बाद में स्थगित कर दी गई क्योंकि उन्हें दूसरे राज्य में सभा करने जानी पड़ी। और ये यात्रा के बाद निश्चित रूप से पटना में भी एक बड़ी रैली की संभावना है, उसकी तैयारी भी होगी। कल सब कुछ तय हो जाएगा। कल जो तैयारी बैठक है उसमें ये तय होगा कि यात्रा का रूट क्या होगा, कहाँ कहाँ यात्रा रुकेगी, किस व्यक्ति की क्या भूमिका रहेगी, ये सारी चीज़ें तय होने के बाद फिर बिहार का अगला कार्यक्रम बनेगा। मुख्य रूप से फोकस उत्तर प्रदेश पर रहेगा। पाँच सितंबर को बहुत बड़ी पंचायत, लगभग दस लाख किसानों की जुटने की संभावना है, मुजफ्फरपुर में हो रही है, मुजफ्फरनगर में हो रही है उत्तर प्रदेश में। तो वहाँ से उत्तर प्रदेश की तैयारी होगी और इस यात्रा से बिहार की तैयारी होगी।
अब जैसे यहाँ से बनारस जाने के लिए नेशनल हाईवे है, तो आप लोग क्या पसंद करेंगे, नेशनल हाई होके हाईवे होके जाना पसंद करेंगे या ग्रामीण क्षेत्र के इलाकों से जहां मैक्सिमम किसानों से आपका संपर्क हो, हो सके उस रूट से जाना पसंद करेंगे? क्या ऐसी कोई रणनीति है या कोई ऐसी कोई नीति है क्या?
देखिए, ये जो डेढ़ महीने का समय अभी रह गया है दो अक्टूबर में, ये तैयारी इसलिए भी है कि अगर हम हाईवे से भी जाएं तो दो डेढ़ महीने तक उन सारे गाँवों में काम कर लिया जाए जहाँ से यात्रा निकल सकती है। तो मुख्यतः तो हाईवे से ही जाने की प्लानिंग होगी जहाँ तक संभावना है। बाकी कल मीटिंग में तय हो जाएगा जो भी रहेगा।
हमारे साथ संजय सत्यार्थी हैं जो यहाँ के सामाजिक कार्यकर्ता हैं और समाज सेवा से जुड़े रहते हैं। आप और रंजीत गिरी, आप लोग दोनों संपर्क किए थे कि और आमंत्रण दिया था, तो इसके पीछे आपका क्या उद्देश्य था, क्या सोच कर आप लोग गए थे और आप लोग को ये दिमाग में था कि आपके आमंत्रण पर किसान मोर्चा या उसके जो संगठन के लोग हैं यहाँ आएंगे और यहाँ के किसानों की बात या किसान आंदोलन की बात यहाँ के किसानों के साथ करेंगे?
सबसे पहले हम आपके चैनल को धन्यवाद देते हैं। हम लोग तो किसी चैनल में इतने गोपनीय ढंग से इस कार्यक्रम को कर रहे थे कि इसकी भनक किसी भी अखबार के लोग को हम लोग देना मुनासिब नहीं किए, लेकिन आप लोग खोजी पत्रकारिता करने वाले एक एक क्रांतिकारी जुनून के लोग हैं जो निष्पक्ष पत्रकारिता करते हैं और आपके पास से कहीं ना कहीं से खबर चला गया। आ, आप लोग जब हम लोग के संपर्क संपर्क में आ गए तो हम लोग दो दो चार कहने वाले लोग हैं, हम लोग सच्चाई को छुपाने वाले लोग भी नहीं हैं और प्रचार प्रसार भी अपना करना नहीं चाहते हैं। जब आप लोग जान ही गए और हमारे जो आए हुए हैं यूपी से चल करके आंदोलन से, वो सारी बात बताए ही हैं। यह है चंपारण की धरती आज़ादी के लड़ाई में भी इसकी महत्वपूर्ण भूमिका रही है, जो यहीं से मोहन से महात्मा बने और यह आंदोलन पूरे देश में आंदोलन शुरू हुआ एक साथ। और उसके बाद चौहत्तर में जब जेपी का भी आंदोलन हो रहा था तो उस समय हम छोटे बच्चे थे, लेकिन उस समय भी यह सुनते थे कि गुजरात भी बिहार बनेगा, चंपारण शुरुआत करेगा। और यह चंपारण की यह यह भूमि है, इस भूमि में का नमन करने से यह कोई भी आंदोलन जो है सो फलीभूत हो जाता है और सफल हो जाता है।
इस बीच में आपको हम काटेंगे, एक आपने स्लोगन बताया कि बिहार भी गुजरात बनेगा, चंपारण से शुरुआत होगा। आज के दिन में ये कि बिहार भी गुजरात बनेगा, ये स्लोगन आप कहेंगे ये समीचीन है, ये सही है?
आज के हालात की बात नहीं कर रहे हैं हम, उस समय के हालात की बात कर रहे हैं।
नहीं, मैं पूछ रहा हूँ आज ये कहेंगे आप?
जी नहीं, कदापि नहीं कहेंगे।
अब आगे बताइए।
तो इसलिए हम और रंजीत भाई हम लोग दिल्ली में गए, जैसे तैसे वहाँ हम लोग अपना संपर्क स्थापित किए और हम लोग इस बात को, अपनी व्यथा को उन लोगों के पास कितना परिश्रम करने के बाद में वहाँ तक पहुँच पाए। यह, यह भली भांति रंजीत भाई और हम ही जानते हैं कि कितना हम लोग को कोई वहाँ जानने वाला था, न पहचानने वाला था, न कोई चिन्हा परिचय था। बहुत मशक्क़त करने के बाद वहाँ तक बात हम लोग की पहुँची है। उसके बाद में केंद्रीय किसान नेतृत्व के लोग इसको गंभीरता से लिया है और उनके दूत बन करके अक्षय जी भी आए हुए हैं और अक्षय जी के साथ हम लोग कंधा से कंधा मिला करके अंकित जी आए हुए हैं, अंकित जी के साथ हम लोग कंधा से कंधा मिला करके और इसके इम्पोर्टेंट नेताओं के साथ इसका मीटिंग।
अंकित जी। आ, रंजीत जी, आप वहाँ गए तो वहाँ पे किन लोगों से आपकी भेंट हुई और क्या रिस्पांस रहा?
देखिए, रिस्पांस बहुत पॉजिटिव रहा। बात यही रखा गया कि गांधी जी को भी इंडिया में आज़ादी की लड़ाई के लिए पहली सफलता चंपारण से मिली। तो सब लोग विचार विमर्श किए और उन लोगों को लगता है कि कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग के खिलाफ ही गांधी जी लड़े थे।
बिल्कुल।
तीन कठिया प्रथा वो स्पष्ट हो जाता है, तीन कठिया मतलब तीन इकट्ठा एक बीघा में देना था अंग्रेज़ों को। तो वही सेम एक ये भी कानून है और इसमें एमएसपी की गारंटी, अक्षय जी, अंकित जी ने सही कहा कि यहाँ के लोग एमएसपी जानते ही नहीं है। एमएसपी पे बिकता है ये बहुत लोगों को पता नहीं है, जो बनिया रेट तय करते हैं उसी पे। तो एमएसपी की गारंटी की बात हो रही है।
नहीं, एमएसपी पे तो बिकता है, लेकिन वो कागजों में बिकता है।
हाँ, बस बस।
किसानों से एमएसपी पे खरीद नहीं होती है। वो जो वहाँ के लोकल बनिया हैं वो खरीदते हैं और फिर वो एमएसपी पर देते हैं। ये कागजों की बात है, ये बात सही।
तो वो वो, वो भी दो चार परसेंट पाँच परसेंट होता है। तो कहने का मतलब है कि कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग गांधी जी लड़े थे और हमारे चंपारण का सौभाग्य ये है कि एक बार फिर चंपारण अगर राकेश टिकैत जी, जोगेंद्र यादव जी, सब किसान नेता आते हैं, वो गांधी की बात दोहराई जाती है। तो सोलह सत्रह में, उन्नीस सौ सोलह सत्रह में जो गांधी जी आए थे यहाँ पे, जिस तरह से आंदोलन हुआ, तो फिर से चंपारण का नाम रोशन होगा। और यहाँ के किसान भी चाहते हैं कि ये आंदोलन चंपारण यात्रा से सफल हो जाए, ताकि चंपारण का इतिहास एक बार फिर आगे बढ़े।
चंपारण यात्रा से ये सफल हो जाए, अंकित जी, एक बात जानना चाहते हैं, जैसे वेस्ट बंगाल में आपने किसानों की बात ली और ये कहा कि भाजपा को किसी भी शर्त पे नहीं आने देना है, तो आप जब बिहार में आ रहे हैं तो बिहार में तो एनडीए की सरकार है, मिलीजुली सरकार है जदयू और भाजपा की, उस स्थिति में क्या यहाँ भी वही स्ट्रेटेजी काम करेगा?
देखिए, लड़ाई तो केंद्र सरकार से है और और राकेश टिकैत जी अपने इंटरव्यू में हर जगह कहते भी हैं मीडिया के सामने कि ये वास्तव में केंद्र में बैठी हुई सरकार कोई भारत सरकार नहीं है, ये है मोदी सरकार। तो जहाँ भी हम लोग जाएंगे, जहाँ भी ये लड़ाई जाएगी, वो लड़ाई मोदी सरकार के खिलाफ जाएगी, क्योंकि मोदी सरकार को ऑपरेट करती हैं कंपनियाँ और ये कंपनियों के दबाव में ही कानून लाया गया है। पहले गोदाम बन गए, उसके बाद एसेंशियल कमोडिटी एक्ट संसद में बना। तो ये लोकतंत्र की हत्या जैसा काम है और जो सरकार इस लोकतंत्र की हत्या को करेगी तो उसके खिलाफ स्वाभाविक तौर पे ये लड़ाई जाएगी।
तो सरकार तो भाजपा की है, और और केंद्र की बात आप कर रहे हैं कि केंद्र की जो भाजपा सरकार है उसका विरोध हो रहा है या विरोध करना है, लेकिन यहाँ भी तो भाजपा है, राज्य में भी भाजपा की सरकार है और जिसमें जदयू है, तो क्या आप यहाँ नीतीश कुमार का जदयू का भी विरोध करेंगे क्या?
हाँ, तो भाजपा के खिलाफ लड़ाई। नहीं, देखिए, यहाँ पे कोई चुनाव वनाव तो है नहीं अभी फ़िलहाल, तो ये कोई उद्देश्य यहाँ पे किसी पार्टी का विरोध करना नहीं है। यहाँ किसानों को जागरूक करना और किसानों को खड़ा करना ताकि वो केंद्र सरकार से लड़ पाएँ।
किसानों को जागरूक करना और केंद्र सरकार की नीतियों से अवगत कराना, या कहें कि भाजपा के नीतियों से अवगत कराना,
जी जी, मोदी सरकार की नीतियों से अवगत कराना, जी वही उद्देश्य है और इसी उद्देश्य से हम लोग यहाँ आए हैं और फिर जो होगा वो सामने।
नीतियों से। चंपारण से फिर एक बार सत्याग्रह की शुरुआत किसानों को लेकर गांधी जी ने भी ये की थी और फिर दोबारा ये होने जा रहा है। ऐसी स्थिति में निश्चित रूप से हम कह सकते हैं कि जिस तरह गांधी जी ने तिनकठिया किसानों के समस्या को लेकर जो आंदोलन शुरू किया और वो आंदोलन इतना बृहत हुआ कि पूरे देश में फैला, तो लगता है कि फिर एक बार जो चंपारण से ये पदयात्रा, और दूसरी बात ये कि अब तक जितनी भी यात्राएं किसान मोर्चा द्वारा या उसके साथी संगठनों द्वारा हुआ है, उसमें इस तरह की यात्रा नहीं हुई है जो ये यात्रा होने जा रही है, पदयात्रा, और वो भी इतने लंबे, मतलब चंपारण से लेकर बनारस तक। तो निश्चित रूप से इसका पॉजिटिव, इसका सकारात्मक असर यहाँ के किसानों को होगा और निश्चित रूप से किसानों की जीत होगी, ऐसा
ऐतिहासिक यात्रा रहेगी,
ऐतिहासिक यात्रा होगा।
बहुत ऐतिहासिक यात्रा रहेगी क्योंकि 180 किलोमीटर का दायरा बहुत लंबा दायरा होता है और पैदल ही यात्रा रहेगी। 20 दिन किसान जाएंगे, पैदल जाएंगे, रुकेंगे, प्रचार प्रसार देश भर में चलेगा, तो एक बड़ा मैसेज जाएगा और निश्चित रूप से सरकार को
मतलब आप ये कह सकते हैं कि जो किसान जाएंगे रास्ते में रुकेंगे, गांव में रुकेंगे, वहाँ के किसानों से बात होगी। मतलब ये एक बृहत जनसंपर्क का अभियान होगा और निश्चित रूप से आ, हमारी शुभकामनाएं हैं कि आप लोगों को कामयाबी मिली। तो बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। और आप लोगों का भी कि आप लोगों ने जाकर वहाँ संपर्क किया और आ, वो किसान आंदोलन की जो तपिश है वो यहाँ भी अब महसूस की जाने लगी। बहुत बहुत धन्यवाद।